और 2 दिनों के बाद 20 तारीख को जनता के लिए फैसले सुनाने का वक्त भी आ जाएगा। उससे पहले नेता प्रचार के मैदान में अपना पूरा दम दिखा रहे हैं और वोटरों को लुभाने के लिए तरह तरह के हथकंडे भी अपना रहे हैं।
ये सब चुनावी रंग है। सबसे पहले Rahul Gandhi को देखिए, प्रचार के बाद जिनका काफिला बरनाला के एक ढाबे के बाहर रुका और राहुल पूरे दल बल के साथ खाना खाने ढाबे में दाखिल हुए। राहुल टेबल के सेंटर में बैठे दिखते हैं और उनके इर्द गिर्द बाकी नेताओं की भीड़। दाहिनी ओर ठीक बगल में राजीव शुक्ला बैठे दिखते हैं। राहुल समेत नेताओं की प्लेट में पराठा होता है, चटनी होती है। खाते खाते Rahul Gandhi सामने के शख्स से पराठे के बारे में पूछते हैं और फिर खुद उन्हें पराठे की प्लेट भी ऑफर करते हैं। पराठे के जायके के बीच चाय का प्याला भी आ जाता है और राहुल चाय की चुस्की भी लेते हैं। बरनाला से खुद CM Channi चुनाव लड़ रहे हैं। उनके लिए प्रचार के दौरान राहुल ने ढाबे में पंजाब के पराठे का मजा लिया और ये तस्वीरें सामने आई। तो प्रचार के दौरान खुद Channi की भी भाषणों से इतर कुछ दिलचस्प तस्वीरें सामने आई। फुटबॉल खेलते हुए नजर आए। Attari में बच्चों के बीच फुटबॉल के मैदान पर Channi ने शानदार किक लगाए, वो भी बाएं पैर से। इसके बाद गोलकीपर के तौर पर गोल होने से भी बचाया। मुख्यमंत्री की इस छिपी हुई प्रतिभा पर बच्चों ने खूब ताली बजाई। रैली का मैदान हो या फुटबॉल का, पंजाब में वोटरों की तालियां बटोरने का ये मौका बस आज भर का है। आज शाम 6 बजे पंजाब की सभी 117 सीटों पर प्रचार खत्म हो जाएगा, जहां 20 फरवरी को चुनाव होंगे और 10 मार्च को abp news पर आप सबसे तेज नतीजे देख सकते हैं।
ABP news आपको रखे आगे।